नमस्कार, आप देख रहे हैं Economy का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. पिछले छह सालों से कम से कम आप अच्छे दिनों का इंतजार कर रहे हैं ना, यही आने वाला है, अभी आने वाला है, यही आप सुनते आ रहे हैं। खैर, अगर आप IMF की माने, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का, तो अच्छे दिन इस साल भी नहीं आएंगे, अगले साल भी नहीं आएंगे, क्योंकि IMF ने भारत के लिए एक भारी मंदी का प्रेडिक्शन किया है, ग्रेट Recession का प्रेडिक्शन किया है। और IMF कह रहा है कि भारत की जो GDP है वो पिछले साल की तुलना में साढ़े चार प्रतिशत घटने वाली है, बढ़ेगी नहीं, घट जाएगी। ये IMF का जो अप्रैल का रिपोर्ट था उससे एक बहुत भारी गिरावट है भारत के लिए। अब आप देखिए कि IMF ने अप्रैल में भारत के लिए क्या प्रेडिक्शन किया था। IMF ने कहा था कि 2020-21 में, मतलब कि पहले अप्रैल 2020 से 31 मार्च 2021 में भारत की GDP 1.9% बढ़ेगी। और अब दो महीने बाद जून के प्रेडिक्शन में IMF ने इसको बिल्कुल उल्टा कर दिया है। IMF कह रही है भारत की GDP साढ़े चार प्रतिशत घट जाएगी। अब आप देखिए कि अप्रैल में भारत को लेके IMF का काफी ऑप्टिमिज्म था। IMF कह रही थी कि जितने भी बड़े देश हैं उनको अगर हम देखें कि कितना GDP ग्रोथ होने वाला है तो भारत नंबर टू पॉइंट पर होगा। वन पॉइंट नाइन प्रतिशत यानी एक दशमलव नौ प्रतिशत GDP ग्रोथ Covid 19 के बीच में एक अच्छा GDP ग्रोथ है, ये IMF का कहना था। नंबर टू पोजीशन भारत को दिया था। जून में जाकर भारत का पोजीशन नंबर दस पर आ गया है। तो आप देखिए नंबर टू पे था, नंबर दस पर आ गया है। और ये कैसे हुआ, इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि 2019-20 में भारत की GDP कितनी थी। अगर हम सरकारी आंकड़े देखें तो असल यानी कि रियल GDP भारत की थी 146 लाख करोड़ रुपए, 146 लाख करोड़ रुपए। अब आप अगर IMF की माने तो साढ़े चार प्रतिशत वो घटने वाला है, यानी वो घटकर बन जाएगा एक सौ उनतालीस लाख करोड़ रुपए। 146 से एक सौ उनतालीस लाख करोड़ रुपए पर आ जाएगा। याद रखिए 2018-19 में भी भारत की GDP इससे ज्यादा थी, यानी उस वक्त हमारी GDP थी 140 लाख करोड़। एक साल पहले की बात मैं कर रहा हूं, एक साल बाद अब से वो और भी नीचे जा सकता है अगर IMF का प्रेडिक्शन सही निकले। यानी कि मैं आपको एक ग्राफ पे दिखाता हूं, 2018-19 से लेकर 2019-20 में हमारी ग्राफ ऊपर की तरफ गई 140 लाख करोड़। मैंने यहाँ पे साइड पे आपको अरब में दिखाया, 140 लाख करोड़ लेकर 146 लाख करोड़। अगर IMF का प्रेडिक्शन सही रहा तो वो गिरकर एक सौ उनतालीस लाख करोड़ पर आ जाएगा, यानी पहले के तुलना में और भी नीचे GDP जाने वाली है। अच्छे दिन दिख रहे हैं आपको, ये 5 ट्रिलियन डॉलर Economy दिख रही है आपको ये? जी नहीं। अब आप देखिए कि इसका कारण क्या है। कुछ कारण जो है ये मोदी सरकार के हाथ में नहीं है। हाँ, लेकिन मोदी सरकार कुछ ज़रूर करती सकती थी कि इसका जो इम्पैक्ट है वो थोड़ा कम हो। आप देखिए कि लॉकडाउन पहले सोचा गया था 21 दिन के लिए होगा और लॉकडाउन 21 दिन के लिए होगा, उसके बाद खुल जाएगा सब कुछ। अप्रैल के एंड तक भारत Covid 19 के चपेट में नहीं आएगा। तो IMF का रिपोर्ट इसीलिए कह रहा था कि भारत की Economy बाकी देशों की तुलना में ज़्यादा बेहतर करेगी, लेकिन लॉकडाउन जितना अंदाज़ा लगाया गया था उससे ज़्यादा देर तक चला है और अभी भी लॉकडाउन से निकलने में समय लगेगा। और जो सोशल डिस्टेंसिंग जिसको कहा जा रहा है, 6 फीट की दूरी रखिए, साथ में शिफ्ट में बहुत लोग ना काम करें, ऑफिस हो फैक्ट्री हो वहाँ पर पास पास लोग ना काम करें, थोड़ा सा भी अगर आपका बुखार है या कुछ है आप घर पे रहिए, 15 दिन का क्वारंटीन कीजिए। ये जो सोशल डिस्टेंसिंग है इससे क्या होगा कि फैक्ट्रियां, ऑफिस या जितने भी हैं यहाँ पर पूरी तरीके से काम वापस आने में समय लगेगा, चाहे वो फैक्ट्री हो, दुकान हो, ऑफिस हो, कहीं पर भी हो। साथ में क्या होगा, अगर फैक्ट्री में कम लोग होंगे तो जाहिर है क्या होने वाला है कि प्रोडक्टिविटी कम होगा, मशीन कम चलेंगे। एक ही फैक्ट्री में जहां पे अगर 20 लोग काम करते थे एक ही शॉप फ्लोर पर, अगर वहां पर आपको 6 लोगों को काम करवाना पड़ेगा तो आप सोच लीजिए कि एक शिफ्ट में काम कम होगा। आ, इसको समझने के लिए थोड़ा सा आप एक आइडिया मैं दे देता हूं आपको कि इसका इम्पैक्ट क्या होगा। आप कहेंगे कि 2-3 महीने 4 महीने ऐसा होगा तो क्या हुआ, बाकी महीने में मेकअप कर लेंगे। आप देखिए, हम सोचते हैं कि एक साल में, पहले साल में किसी देश के GDP है 120 रुपए। आप सोचेंगे कि 120 रुपए ये काल्पनिक है, एक उदाहरण मैं दे रहा हूं आसानी से समझने के लिए। एक सौ रुपये, बीस रुपए सालाना GDP मतलब हर महीने औसत 10 रुपए हुआ है ना। तो अब अगर हम सोचें कि अगले साल ग्रोथ इसका 10% होने वाला है, यानी कि GDP जाकर कितना होगा, 132 रुपए। और अगर मैं हर महीने का देखूं तो कितना होगा, 11 रुपए प्रति महीने। ये ईयर 2 की बात कर रहा हूं मैं, अगले साल जब GDP 132 रुपए में जाएगी। अब अगले ईयर 2 में जहां पे 132 होना था, हर महीने 11 रुपए का टारगेट था GDP करने का, वहां 4 महीने का लॉकडाउन हो गया और उन 4 महीनों में पूरी जो Economy है वो सिर्फ 50% के रेट से काम कर पाई। तो कहां 11 रुपए प्रति महीने होना था, लेकिन हुआ 5.5 रुपए, आधा हुआ है ना। तो 4 महीने जब लॉकडाउन है या सोशल डिस्टेंसिंग ज्यादा है, ग्यारह रुपए के रेट में कितना होना चाहिए था? चवालीस रुपए, ग्यारह इंटू चार चवालीस रुपए, लेकिन वो नहीं हुआ है। हुआ कितना है? साढ़े पांच रुपए के रेट से हुआ, यानी कि फिफ्टी परसेंट से रेट से हुआ, यानी बाईस रुपए। तो चार महीने में चवालीस रुपए के जगह सिर्फ बाईस रुपए की GDP हुई है। बाकी आठ महीने में वही ग्यारह रुपए के रेट से भी चले तो क्या होगा? अट्ठासी रुपए। अट्ठासी और बाईस को आप ऐड कर लीजिए, कितना आएगा? एक सौ दस रुपए। यानी अट्ठासी और बाईस दोनों को ऐड कर रहे हैं हम, एक सौ दस रुपए का GDP हो रहा है अगले साल। एक सौ दस रुपए का GDP. आठ महीने में दस प्रतिशत GDP बढ़ी है, लेकिन बाकी महीनों में GDP आधा हो गया है लॉकडाउन और सोशल डिस्टेंसिंग के चलते। और इसीलिए पहले साल में मैंने कहा था एक सौ बीस होना था और अगले साल में कितना हुआ? एक सौ दस। कितना होना था? होना था दस परसेंट का ग्रोथ है ना, लेकिन हुआ कितना है? माइनस एट परसेंट GDP घट गई है, यानी दस परसेंट का ग्रोथ ना होकर आठ प्रतिशत GDP घट गई है। तो अब देखिए आप, आठ प्रतिशत GDP घट गई। बिल्कुल उसी तरीके से IMF भी कह रही है कि चार महीने, तीन चार महीने का जो लॉकडाउन है या सोशल डिस्टेंसिंग है, लोग काम पर वापस नहीं आ रहे हैं, आ, सारे हेल्थ कॉस्ट सब कुछ आप अगर मिलाएंगे तो GDP का ग्रोथ होने के जगह चार पाँच परसेंट जितना भी भारत का हो रहा था और दो परसेंट जो IMF ने अप्रैल में कहा था उसके जगह होने वाला है साढ़े चार प्रतिशत GDP में GDP घटने वाली है भारत की। और IMF ने कहा है सिर्फ भारत के लिए नहीं, लेकिन सारे जितने भी विकासशील देश है या गरीब देश जो हैं उनमें गरीबी और भी बढ़ेगी, क्योंकि उनका कहना है Covid 19 के चलते जितना भी डिसरप्शन हो रहा है, काम में विघटन आ रहा है, उसके चलते गरीब लोगों का प्रॉब्लम और भी बढ़ेगा और इसलिए सरकारों को वो कह रहे हैं कि थोड़ा आप सावधानी बढ़ी बरतिए। तो सवाल क्या है, IMF जो कि सारे सरकारों को कहती रहती है, उन्नीस नाइनटीन एट्टी से कहते आ रही है कि आप लोग खर्चा मत कीजिए, आप प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा दीजिए, वही IMF आज कह रही है Covid 19 के चलते कि आप जितने भी लोग हैं जिनके पास काम नहीं है उनको प्रोटेक्शन दीजिए, उनको कोई कैश दीजिए, उनका जिसको अंग्रेजी में डोल कहते हैं, अनएम्प्लॉयमेंट बेनिफिट कहते हैं, इसको बढ़ावा दीजिए, ज़्यादा लोगों को दीजिए, क्योंकि बहुत सारे लोगों का नौकरी जाने वाला है। साथ में वो कह रही है कंपनियों को आप थोड़ा सा सब्सिडी दीजिए ताकि वो, ताकि वो लोगों को अपना वेतन दे पाए, मजदूरी दे पाए, जिसको पेरोल असिस्टेंस कहा जाता है। ऐसा अमेरिका में हो रहा है, पेरोल असिस्टेंस दिया जा रहा है अमेरिका में, कंपनियों को लोन दिया जा रहा है, कहा जा रहा है अगर इस लोन को आप लोगों का वेतन देने में इस्तेमाल करेंगे तो आपको ये लोन वापस देना नहीं पड़ेगा। और इसके चलते अमेरिका में, मैंने पहले भी आपको कहा है, अमेरिका में इसके चलते रिकवरी ज़्यादा तेज़ी से आ रही है। जितने भी इकोनॉमिस्ट सोच रहे थे उससे अच्छा एक रिकवरी अमेरिका में हुआ है। साथ में IMF कह रही है कि आम आदमी को भी आप टैक्स कम कर दीजिए और जितने भी बिजनेस है जिनका घाटा हुआ है उनका भी थोड़ा टैक्स में छूट दीजिए। सरकार के टैक्स में छूट दे रही है। आ, मुझे जितना पता चल रहा है सरकार ने तो टैक्स बढ़ा दिया है। आप देखिए कि पेट्रोल डीजल पर सरकार ने टैक्स बढ़ा दिया है, जहां पे दुनिया भर में पेट्रोल डीजल के दाम घट रहे हैं, हमारे देश में बढ़ रहे हैं। क्यों? क्योंकि सरकार टैक्स ज्यादा ले रही है। कहां छूट देना था वहां पर, वहां पर मोदी सरकार ज्यादा पैसे ले रही है। IMF ने सभी देशों को कहा कि आप पब्लिक से स्पेंडिंग बढ़ाइए, यानी कि लोगों को काम दीजिए, इंफ्रास्ट्रक्चर पर स्पेंडिंग बढ़ाइए, प्राइवेट सेक्टर पे मत छोड़िए पूरा का पूरा, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर काम नहीं दे पाएगी। क्या ये मोदी सरकार कर रही है? हमें अभी तक नहीं दिख रहा है। हाँ, खैर गांव में कुछ स्कीम चलाए हैं जहां पे लोगों को वही वाली स्कीम है, मनरेगा है, ये स्कीम है, वो स्कीम है, जो बजट में पहले ही पैसे दे चुकी है, उन स्कीम में आ, मोदी सरकार ने कुछ पैसे जरूर दिए हैं और उससे कुछ लोगों को शायद काम मिलेगा और उस काम से ज़्यादा वेतन नहीं है, बिल्कुल सबसिस्टेंस जिसको कहते हैं वैसा ही रहेगा। साथ में IMF कह रही है कि देखिए जब तक लोग वापस आएंगे काम में तब तक हो सकता है कि दुनिया की Economy बदल जाए, यानी कि लोगों को इस वक्त ट्रेनिंग दिया जाना चाहिए, जितने भी मजदूर हैं उनको ट्रेनिंग दीजिए ताकि वो आने वाले पीढ़ी की जो Economy है उसमें काम कर सके। और साथ में जितने भी कंपनियां हैं उनको आप छूट दीजिए अगर वो लोगों को काम पर रखेंगे। जितने भी कंपनियां नौकरी पर लोगों को रखेंगे उनको कोई ना कोई छूट दीजिए, जिसको हायरिंग इंसेंटिव किया जा कहा जाता है। चाहे कुछ सब्सिडी दे दीजिए इनपुट पर, अगर वो स्टील का स्टील खरीदती है, सीमेंट खरीदती है, उसको सस्ते में दे दीजिए सरकारी गोदामों से, या आप उनको टैक्स की छूट दिए। इसी से Covid 19 से निकलने का चांस मिलेगा। लेकिन एक चीज आप याद रखिए, ये सारे जितने चीजें हैं ना, ये सब हमारे देश में पहले भी हो चुकी है। इसको नेहरूवियन सोशलिज्म कहा जाता था, वो 90 के दशक से पहले होता था, 80 के दशक से पहले होता था। हाँ, उस वो बिल्कुल मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो आ, बिल्कुल सब कुछ उसमें अच्छा था, लाइसेंस कोटा राज था, बुरा बहुत कुछ बुरा भी था, लेकिन इसको हमने 90 के दशक से पूरा पछाड़ दिया, छोड़ दिया है, उसी पे वापस जाना पड़ेगा। IMF भी खुद जो कह रही है वो एक तरीके से यही कह रही है। IMF जो दुनिया भर में लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन की बात करती थी, वो आज कह रही है कि सरकार को खर्चा बढ़ाना चाहिए, सरकार को Economy में थोड़ा बहुत वापस आना चाहिए। खैर, क्या मोदी सरकार के पास पॉलिटिकल will है ये करने का? क्या मोदी सरकार ये करने को तैयार होगी? खैर, इसी से पता चलेगा हमको कि और कितने दिन हमें अच्छे दिन का इंतजार करना पड़ेगा।